हाई एवरिवन प्रेश दे बेल आइगन फॉर लेटर्स अबडेट्स एंड सब्सक्राइब दे चैनल है गाईज मैं हूँ आपका दोश जफर इकबाल और स्वागत है आपका हमारे इस चैनल जफर स्टूडियो में जहांपर कॉंसेट्स और डिमंड आपके होती है और फोटो एडिटिंग मेरी तो आज की जो वीडियो है वो लाइन फोटो एडिटिंग वाली है जिससे बनाने क एक लिए मजे शकरी मस्ती ग्रूप और किंग मुशीर ने कहा था वैसी कमशीर ने रोबोट लाइन वाली एडिटिंग कहा था बट विलाल आपको नॉर्मल लाइन वाली एडिटिंग से कामेशाया लाना पड़ेगा और और बीसरी ने कहा था कि LAON्न वाली डिटिंग करन तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करो शेयर करो और एम करते हैं आज 1000 लाइक्स का और जो भी लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें और बिना बैल आइकोन दबाए सब्सक्राइब करने का कोई वैल्यू नहीं है तो बैल आइकोन जरूर दबाना तो चलिए स्टाट करते हैं बिना किसी तरी के साथ तो दोस्तों सबसे पहले आप पिकसाट अप्लिकेशन डाउन्लोड कर लें लिटेस वर्शन जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उसके बाद पिकसाट चाहिए यहां से हमें एक फॉरिस्ट का फोटो ले लेना है तो यहां पर मेरे पास एक फॉरिस्ट का फोटो है तो मैंने इसे ले लिया इसे सबसे नीचे डाउन करेंगे और ऊपर खीच के लंबा कर लेंगे इसके बाद यहां पर सेट करके देखेंगे कि कैसा लग रहा है यह थोड़ा सार बढ़ा करना हुगा हलका सा हाँ यह काफी एच्छा लग रहा है लोग इसके बाद मैं इसे डन कर लेता हूं लेयर में जाओंगा दोनों लेयर को मर्च करके एक सिंगल फोटो बना लूँगा तो त्री डॉट में जाएंगे मर्च पर क्लिक करेंगे यह अब यहां पर हमें एक लाइन का फोटो चाहिए तो एड फोटो में चलते हैं यहां से मैं क्लाइन का पी एंजी ले लूँगा याद रखिए सारी फोटो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहीं से आप डाउनलोड कर सकते हैं कमेंट्स में फिर यह मत बो है कि यहां पर बहुत सारा फव्ग है इतना सारा फॉग होने के विए से तो पैर वह दीक हो दिखने रहा है इतना ज्यादा धुनद है तो उसके वे से भावा करना है पीछे का एस्थित करना और आसकपास का अफिकिए साइड-साइड तक तो अब देखिए यह काफी अच्छा लग रहा है पीछे का हिस्स एक्दम धुन्द में घिरा हुआ है और सामने का फिस्स एक्दम क्लीन है तो काफी अच्छा सा लुक आ रहा है इसके बाद हमें क्या करना है फिर से ड्रॉटूल में चलते हैं अब यहां पर हमें मॉडल तो लेर में जाते हैं पहला लेर चू्ज करेंगे हम यहां से एक मोडल चूज कर लेंगे तो विजय माहर का एक फोटो देखा थे मैं ऑर ट्रेंज से भागता हुआ तो वह वाला फोटो मैंने डाउनलोड कर लिया और उसको कट कर लिया बैग्राउंड आप लोगों को एरेस करना बहुत अच्छे से आता है जिने नहीं आता है दिस्क्रिप्शन में लेंक है किस तरह से फोटो को फुल एजडी में एरेस करते हैं वहां से देख लेना अच्छली मुझे भागता हुआ कोई फोटो चाहिए था मैंने बहुत खोजा कुछ भी नहीं मिला मुझे तो एड़ एंड मुझे यह दिखा और मैंने बोला यह काम का है यह डाउनलोड कर लेता हूं इसके बाद हमें क्या करना है एक और इंपटी लेर लेने के बाद उसे मॉडल और फोटो के बीच में रखना है यहां सेड़ बनाना है में तो लाइट पीछे से आ रही है तो सामने बनेगा तो यहां पर सिंपल सा एक लाइन क्लियर कर देना तो यहां पर सेड़ बन जाएगा इसके बाद हमें इसकी ऑपासिटी डाउन कर देनी है कितना डाउन करेंगे 65 के पास इसके बाद फिर से एक इंपटे लेंगे उसको भी घीच कर नीचे लाएंगे मॉडल के नीचे अब हमें क्या करना एक चीज ध्यान दीचे ब्रस का एक से अब इरेस कर देंगे काफी अच्छा लग रहा है बट उपासिटी बहुत है तो पासिटी डाउन करेंगे इसकी कितनी डाउन करेंगे करिब करी 50% 55 अच्छी लग रहे है अब क्या करना है सारे फोटो को मर्ज कर लेता हूं में एक सक तो तो 3.0 में जाएंगे मर्ज क करने नशाहीम लगी तो यहां पर मेरे पास कहां गया यह राख यह फीत करने हो कर लेता हूं यहां पर मैं इसे सेट कर लेता हूं दो उंगली से इसे साइट साइट करके बढ़ा करूंगा और यहां पीछे की तरफिक लगा दूँगा यह साइड में करेक्ट यह अच्छा लग रहा है फिर से क्या करना है फिर से इसे कॉपी करेंगे और त्री डॉट में फिर से जाके ट्रांस्फॉर्म करेंगे और इस बर स दाइने में हमें लगा देना है तो यह आहां फोटो hen पूरी तर प्रक हुद परने करले आपगे साइफ कर लूगा वरूँगा एजटे सारा काम और सब्सक्राइब इसका में काम है तो लाइट रूम कहां से डाउनलोड कीजिएगा लिंक दिया हूं डिस्क्रिप्शन में जिसमें सारा टूल है और बाकी जितना सेलेक्टिव तूल है सब कुछ है मिल जाएगा आपको तो यह मैंने फोटो ओपिन कर लिया है इसके बाद हमें ऑटो इन्हेंस क्लिक करेंगे तो यह बहुत स्मार्ट है फुट से जिस्ट कर लेता है लेकि इतना भी स्मार्ट है नहीं थोड़ा सा बहुकूफी है तो इसकी हाई-लाइट थोड़ा इसके बाद और कुछ चेंजे से ब्लैक ब्लैक को थोड़ा बढ़ा लेते हैं प्लाइशन को भी बढ़ लेते हैं अगर जरूरत लेगे तो बाद में से कम कर लेंगे फिलाल इतना रहने देते हैं टेमपरेचर बढ़ाएंगे करीब को तीन से चार परसंट के पास पास चार परसंट हुआ ठीक है अच्छ लग रहा है इसके बाद हमें क्या करना है देखे फूटो अच्छी लेग अर फ्लो जो है कम रखेंगे 30 परसंट के पास अब देखिए जो साइट साइट में जो पेल पोधा है ना छोटा-छोटा इसे कलर कर लेंगे तो मैं इसे सब्सक्राइब कर लिए इसका कलर चेंज करते हैं लेकिन उससे थोड़ा सा चेंज करते हैं यहां पर एक्सपूजर थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं इसका थोड़ा सा और बढ़ा लेते हैं हाइलाइट भी बढ़ा लेंगे शैडव भी बढ़ा लेते हैं वाइट वाइट भी बढ़ा लेते हैं ब्लैक कम कर लेते हैं अब हमें कलर चेंज करना है तो कलर में चलते हैं इसका कलर चेंज करके कौ और कुछ तो नहीं है सब सब्सक्राइब दोड़ा लाते इसका बढ़ा लेते हैं यह काफी अच्छा लूग आ चुका है यहाँ पर इसे क्या करेंगे अप्ड कर लेंगे और भी बहुत सारा काम है आज ठेकि इसमें बहुत सारा काम है और फिर से हमें क्या करना है सिलेक्टिम में चलते हैं यह कर snatch चुनननुगा इससाइज 100 कर दूँगा बिल्कुल एक खल्का सब्लीक करूँगा इसके बाद इसका जो इक्सपोजर उसे बढ़ा का आइलाइट थोड़ा वह फिर में कहाता है कि इसकी अबाद हमें रेक्टेंगल करना और वुह से बढ़ा कर लोगाता हूं सब्सक्राइब कुल सब्सक्राइब सब्सक्राइब Supply सबीस तो यहां पर फिल अच besoin खर लिता होुए व कंड़िन तरा बिसके बाद कम कर लेता है फोर बाद यहांं पर नेनुज चैन्ज करने नहीं लिए तीज यहां पर इस इफेक्ट में जाने के बाद इसका कलर में आते हैं, इसका कलर चेंज करते हैं, है एक फिप्टी नई सेबंटी वन के पास है कि एक चैक्श लग रहा है कि कलर है तो यॉड और आर्रेंज के बीच का लग रहा है कि थोड़ा और नीचे करना चाहिए थोड़ा सा इधर करता हूं करेक्ट अच्छा लग रहे हैं कर लिया इसके बाद हमें फिर से सिलेक्टिव में जाना है फिर से रेक्टेंगल चूज करेंगे नीचे कहीं सा ब्लैक करना होगा थोड़ा सा क्युक्कि बहुत ज्यादा नीचे लाइट आ रहा है तो यहाँ पर एक्सपोजर को घटा लेते है देब अच्छा लग रहा है और यहां पर लग रहे हैं यहां पर फैस्ट तरी जड़ा लेते हैं अथस्ट कर लेते कंब कर लेते हैं और अफ्ट की चलते हैं पाल Hasil अप्र है वह किया आज़्समम सा यह चले है और निसके बाद और क्या करना है कैसे छाप्नगे नमेंशका सवब्ला के पर आज एगे कि आजिस वाक spoz सब्सक्राइब कि को अब हैं को अब अब के पास समय नौ घ्रेट करेंगे और कलर स्टीए और को काफिकर क्यों घ्ली करेंगे पिसके ज्यादा हो जा रहा है तो इसका कर थोड़ा कम कर लेते हैं वीबरेंस 20 के पास कर लेते हैं और सार बढ़ा देते हैं 30 के पास अच्छा लग रहे तो दिखे क्या ऑसम सा लुक आया है पहले कैसा था बेरंग कुछ भी नहीं था जान नहीं था फोटो में अब देखे असली फो के लिए यह पहला एडिटिंग चैनल है जो आप लोगों के डिमांड को फोटो एडिटिंग करता हूं तो चलिए मिलते अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई प्रुद को मुझत के लिए बाबबाव करेंग के लिए टो आपने प्रुद ।